एक वीवर ने comment box में पूछा है कि equipped with क्या है तो आईए friends उनकी confusion को खत्म करते हैं equipped with का मतलब होता है fitted with यानी सूसजित होना यानी किसी एक noun के साथ कोई दूसरा noun का होना या किसी दूसरे noun का जोड़ा होना कई बार लोग इस बात को कहने के लिए सूसजित होना भी कहते हैं लगता है आप समझे नहीं आईए कुछ exam पर इस देखे ताकि आप इस बात को असानी से समझ सकें अगर आपको कहना हो मैंने एक laptop खरीदा जिसमें Microsoft भी था यानी मैंने एक laptop खरीदा जिसके साथ Microsoft भी था तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I bought a laptop equipped with Microsoft यानी मैंने एक laptop खरीदा जो Microsoft से सूसजित था अगर आपको कहना हो वो आधुनिक हतियार के साथ सूसजित था यानि वो आदमी modern weapons के साथ था तो इस sentence के लिए आप कहेंगे That man was equipped with modern weapons यानि वो आधुनिक हत्यारों के साथ सूसजित था या वो आधुनिक हत्यारों के साथ था अगर आपको कहना हो यह जहाज आधुनिक तक्नीक से सूसजित है यानि यह जहाज आधुनिक तक्नीक के साथ है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे This ship is equipped with modern technology यानि यह जहाज आधुनिक तक्नीक से सूसजित है या आधुनिक तक्नीक के साथ है अगर आपको कहना हो मेरे रहने वाला रूम आधुनिक सुविदाओं से सूसजित है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे My living room is equipped with modern facilities यानि मेरे रहने का रूम आधुनिक सुविदाओं से सूसजित है इस sentence के लिए आप ये भी कह सकते है कि मेरा रहने वाला रूम modern facilities के साथ है तो friends उमीद करता हूँ कि आपने इस बात को शांदार तरीके से सीखा कि equipped with क्या है अगर वाकर ये आपने इस concept को शांदार तरीके से सीखा तो क्या इस topic पर कुछ sentences coming box में निखेंगे कुछ sentences coming box में निखें ताकि मैं चेक करके बता सकूँ कि आपने सई सीखा या घलत फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे lessons के साथ अब तक के लिए बाए